Kolkata rape and murder case के बाद अब rg kar hospital में फाइनेंशियल अनियमितताओं की को लेकर अब जांच शुरू हो गई है। पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष पर सीबीआई का शिकंजा अब कसने लगा है। SIT से केस टेकओवर करने के बाद सीबीआई ने अब अपनी कार्रवाई शुरू कर दी है। आज इस वक्त छापेमारी चल रही है। सुबह ही सीबीआई की टीम संदीप घोष और उसके करीबी फॉरेंसिक डिपार्टमेंट के डॉक्टर देवाशीष सोम के घर पहुंची और उसके दूसरे ठिकानों पर भी छापेमारी एक साथ शुरू की गई। सीबीआई ने पूर्व अधीक्षक संजय वशिष्ठ के एंटाली स्थित घर पर जाकर छापेमारी की है। साथ ही हावड़ा जिले में हाटघाटा में मेडिकल सप्लायर विप्लव सिंह के घर पर भी रेड की गई है। सीबीआई की एक टीम rg kar hospital भी पहुंची है। सीबीआई की एंटी करप्शन टीम संदीप और उससे जुड़े लोगों के कुल 15 ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। संदीप घोष पर सीबीआई के शिकंजा कसने के बावजूद उसकी अकड़ अभी कम नहीं हुई है। आज सीबीआई की टीम सुबह छह बजकर पैंतालीस मिनट पर संदीप घोष के बेलेघाटा स्थित घर पहुंची थी, लेकिन उसने घर का गेट नहीं खोला। उसके बाद संदीप ने जब सीबीआई के ऑफिसर से बात की, उसके बाद एक घंटे बाद करीब सुबह आठ बजकर पांच मिनट पर गेट को खोला गया। rg kar hospital में फाइनेंशियल अनियमितताओं को लेकर शनिवार को ही इस मामले में संदीप घोष ने के खिलाफ एक एफआईआर दर्ज हो गई थी। दरअसल संदीप घोष के खिलाफ प्रिंसिपल रहते हुए गड़बड़ी करने के लिए करप्शन करने के आरोप लगे थे, जिसको लेकर यह मामला चल रहा था। इसके बाद बंगाल सरकार ने SIT बनाई थी, लेकिन हाई कोर्ट ने कहा कि जब तक SIT को यह कार्रवाई करने की इजाजत मिली है, उससे बहुत पहले शिकायत आ चुकी थी, इसलिए यह केस अब सीबीआई को ट्रांसफर की जाती है। अब आपको बताते हैं कि आखिर कहां कहां आज सीबीआई की टीम ने रेड की है। कोर्ट के आदेश के बाद सीबीआई ने कल ही rg kar मेडिकल कॉलेज के अस्पताल से जुड़े हुए तमाम उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई शुरू की है जो संदीप घोष के करीबी रहे हैं। तो संदीप घोष का घर, जो पूर्व प्रिंसिपल है rg kar मेडिकल कॉलेज के, उनके घर रेड हो रही है। इनके बहुत ही करीबी हैं, फॉरेंसिक डिपार्टमेंट के करीबी देवाशीष का घर है जो इनके घर पर रेड चल रही है और 15 ठिकानों पर भी एक्शन हो रही है। जो 15 जो ठिकाने हैं इन्हीं से जुड़े हुए लोग हैं, यानी कि इसमें जो मुख्य जो आरोपी है वो है संदीप घोष, जिनके प्रिंसिपल रहते हुए बताया जा रहा है कि बहुत सारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, वित्तीय गड़बड़ियां की गई थी अस्पताल में और कई लोग इनके साथ शामिल थे और उनके घरों पर भी इस वक्त ये कार्रवाई चल रही है। संदीप घोष पूर्व प्रिंसिपल है rg kar मेडिकल कॉलेज के, जैसा आपको बताया ही है। देवाशीष जो सोम है वो फॉरेंसिक मेडिसिन के डॉक्टर हैं और बताया जाता है कि बेहद करीबी हैं वो संदीप घोष के, तो राजदार हैं। इसके अलावा संजय वशिष्ठ कौन है? ये पूर्व अधीक्षक हैं एमएसवीपी के। इनके जरिए भी बताया जा रहा है कि बहुत सारी जो वित्तीय गड़बड़ियां हैं वो की जाती रही हैं। आखिरी में विप्लव सिंह कौन है? मेडिकल सप्लायर है, क्योंकि यही सवाल उठाए कि जो दवाइयां वहां पर आती हैं पूरी दवाइयां अस्पताल में नहीं पहुंचती है, बहुत सारी जो दवाई है उसे बाहर भेज दिया जाता है। मतलब जाहिर सी बात है कि सस्ते में खरीदा जाता है और चौड़े दामों पर बाहर बेच दिया जाता है। जो दवाइयां यहां पर मरीजों के लिए आती है उसको बेचा जा रहा है, लेकिन उसका पैसा कहां जा रहा है ये इस वक्त सीबीआई को तलाशना है। हाईकोर्ट के आदेश के बाद ही सीबीआई ने सीबीआई को जांच सौंपी गई है। यह पहले एसआईटी को दी गई थी। संदीप घोष के खिलाफ सीबीआई ने उसके बाद एफआईआर दर्ज की थी। दरअसल जो पूर्व कर्मचारी हैं, कई बार उन्होंने आरोप लगाया कि जो संदीप घोष हैं उनके रहते हुए अस्पताल में बहुत सारी गड़बड़ियां हुई हैं, करप्शन हुआ है और इसको लेकर सरकार की ओर से कोई कदम नहीं उठाया गया। फिर जब यह पूरा मामला सामने आया बेटी का, जो पीड़ित डॉक्टर के साथ पहले रेप और हत्याकांड हुई, उसके बाद एसआईटी बनाई गई सरकार की ओर से। हाईकोर्ट ने कहा कि जब इतने पहले आपके खिलाफ आपके पास अर्जी आ चुकी थी, शिकायत आ चुकी थी, तो फिर क्यों आपने एसआईटी इतनी देर से बनाई है? इसीलिए यह केस अब फिर से सीबीआई को सौंपी जा रही है। तो कुल मिलाकर सरकार के ऊपर जो मंशा है, उनकी जो नीयत है, उस पर सवाल खड़ा किया है हाईकोर्ट ने और संदीप घोष के खिलाफ उसके बाद ही सीबीआई ने एफआईआर दर्ज की है और आज रेड की जा रही है। कई जगहों पर रेड की गई है जिसमें संदीप घोष का घर है, उसके करीबियों का घर है और साथ ही साथ पंद्रह और ठिकाने हैं जहां पर एक साथ इस वक्त यहां पर सीबीआई की रेड चल रही है। हमारे साथ मनीष भट्टाचार्य भी जुड़ गए हैं। मनीष, बहुत ही जल्द सीबीआई ने कदम उठाया है। एक तरफ जहां पर पॉलीग्राफी टेस्ट कल हुई है और आज देखिए कि सीबीआई ने रेड कर दिया है करप्शन के मामले में। कहां कहां पर रेड हुई है और जिनके वहां रेड हो रही है, जिनके घरों में रेड हो रही है, वो किस तरह से संदीप घोष के साथ जुड़े हुए हैं?
देखिए, पंद्रह जगहों पर सीबीआई की ये रेड हो रही है। बड़ी बात यह है कि संदीप घोष और उनके साथ जो सहयोगी थे उनके, जो वित्तीय अनियमितताओं के घेरे में आए हैं, जिसके ऊपर अख्तर अली ने चार्जेस लगाए हैं और तमाम सीबीआई को ये शक है कि जो आरजीकर अस्पताल में रहते हुए दवाइयाँ हों या अन्य करप्शन के जो केसेस में इन्वॉल्व हैं, उन पर ये रेड मारा गया है। सबसे पहले सीबीआई की जो टीम है वो संदीप घोष के घर पे पहुंची है और लगभग एक घंटे तक के बाहर खड़ी रही। संदीप घोष के घर पर तमाम दस्तावेजों को खंगाले जा रहे हैं और जो एमएसवीपी जो रहे हैं आरजीकर अस्पताल के विप्लव हैं, ये तमाम ऐसे लोग हैं जो संदीप घोष के साथ एसोसिएट रहे हैं किसी न किसी तरीके से दवाइयों को खरीदारी को लेकर, तमाम जो आरजीकर अस्पताल में मशीन हैं उनकी खरीदारी को लेकर, साथ ही साथ अन्य जो पैसे अर्जित होते हैं अस्पताल में वो किस तरीके से होते हैं इसके रिकॉर्ड खंगाले जाएंगे। क्योंकि कल ही सीबीआई की जो एंटी करप्शन टीम है उसने एक मामला दर्ज किया है जिसमें फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज को लेकर ये संदीप घोष के ऊपर मामला दर्ज है। लिहाजा सीबीआई की लंबी चौड़ी टीम ये खंगाल रही है कि आरजीकर अस्पताल में रहते हुए संदीप घोष ने किन किन लोगों के साथ मिलकर वित्तीय अनियमितताएं की हैं, घोटाले किए हैं, घपले किए हैं, ताकि उसका पूरा प्रमाण मिल सके और उसी को दस्तावेज को खंगाले जा रहे हैं सभी लोगों के यहाँ पर।